हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे बीसीआई के उस नोटिफिकेशन की जिसमें मार्च 20 से मार्च 2021 के अवधि को ग्रेस पीरियड माना गया है, यानी यूँ कहें जीरो घोषित किया गया है। तो ये ग्रेस पीरियड क्या होता है, इस अवधि को ऐसा क्यों माना गया है, तो ये सारी बातें हम लोग डिटेल में इस वीडियो में बात करेंगे और समझेंगे कि इससे हमको क्या फ़ायदा है, नए अधिवक्ताओं को क्या फ़ायदा है जो रिसेंटली रजिस्ट्रेशन कराए हैं, जिनका इस पीरियड के बीच में दो साल पूरा होने वाला था। तो ये सारी बातें हम लोग इस वीडियो में शुरू करने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे ही latest notification bar council of India से और यूपी बार काउंसिल से संबंधित आपको मिलती रहे। तो चलिए पूरी बात हम लोग शुरू करते हैं, क्या है ये ग्रेस पीरियड और इससे क्या फ़ायदा होगा नए अधिवक्ताओं का। तो चूँकि आप जानते हैं कि जो AIBE यानी जो बीसीआई का जो रूल है उसमें ये कहा गया है कि स्टेट बार काउंसिल में रजिस्ट्रेशन कराने के पश्चात, यानी सबसे पहले अगर आप अधिवक्ता के रूप में इनरोल्ड होना चाहते हैं तो आपके अपने स्टेट बार काउंसिल में रजिस्ट्रेशन करवाना होता है। उसके बाद से आपको दो साल के लिए अस्थायी तौर पे एक प्रमाण पत्र दे दिया जाता है, सर्टिफिकेट दे दिया जाता है कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं दो सालों के लिए। और इन दो सालों के अंदर एक कंडीशन भी आपको दिया जाता है कि इन दो सालों के अंदर आप कभी भी AIBE, जो कि बीसीआई द्वारा परीक्षा आयोजित की जाती है, all India bar examination, उसको पास करना आपके लिए अनिवार्य होगा। यानी दो साल का मौका दिया जाता है। इन दो सालों में आपको जो है AIBE परीक्षा को क्रैक करना होता है, पास करना होता है। जब AIBE परीक्षा आप पास कर लेते हैं तो आपको एक COP number दिया जाता है, एक सर्टिफिकेट दिया जाता है जिसे सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस कहते हैं। और ये सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस आपको अस्थायी तौर पे मिल जाता है। तो अब आप जो है आजीवन अस्थायी तौर पे एक अधिवक्ता के रूप में प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन जो COP होता है उसकी भी कुछ वैलिडिटी होती है, हर पाँच साल पे उसका जो है रिन्यूअल कराना होता है। ये सारी बातें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। जो मेन बात है मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि चूँकि आप जानते हैं कि दो साल की आपको दो साल की अवधि दी जाती है आपको AIBE परीक्षा पास करने के लिए, लेकिन यहाँ पे जो नोटिफिकेशन है उसमें लिखा गया लिखा गया है कि 24 मार्च 2020 से 31 मार्च 2020 की अवधि को उन दो सालों में काउंट नहीं किया जाएगा। यानी कहने का सीधा मतलब यह है कि अगर सपोज करिए कि आपने मार्च 2019 में रजिस्ट्रेशन कराया है बार काउंसिल में, स्टेट बार काउंसिल में, और आपका जो है मार्च 2021 में जो वैलिडिटी होती है जो सर्टिफिकेट की दो साल की वो पूरी हो रही है, और आपने इस बीच AIBE परीक्षा उत्तीर्ण नहीं की है या किन्हीं वजह से परीक्षा नहीं दी है, तो आपका जो ये बीच का अवधि है 24 मार्च से 2020 से 31 मार्च 2021 को, वो दो साल की अवधि में काउंट नहीं किया जाएगा। यानी मान लिया जाएगा कि ये अवधि जो है, ये अवधि जो है जीरो घोषित कर दी गई है। ऐसा इसलिए क्योंकि लॉकडाउन के कारण आप जानते हैं कि इस अवधि में जो है 2020 में आईबी परीक्षा नहीं आयोजित हो पाई थी, तो इसीलिए जो 24 मार्च 2020 और 31 मार्च 2021 के बीच का समय है वो एग्जेम्प्टेड है। यानी इस, इस अवधि के बीच जो है आपको छूट मिल गई है एक साल की। यानी मैंने जैसे कि आपको बताया कि सपोज करिए आपका जो है रजिस्ट्रेशन जो है 24 मार्च 2019 का है और आपका जो वैलिडिटी है दो साल की वो 24 मार्च 2021 को कंप्लीट हो रही है, यानी इस तारीख को आपकी वैलिडिटी समाप्त हो रही है रजिस्ट्रेशन की। और इस बीच आपने अगर परीक्षा नहीं दिया है या किन्हीं कारणों से पास नहीं कर पाया है तो ये जो अवधि है 24 मार्च से 31 मार्च के बीच की जो एक साल की अवधि है उसमें आपको छूट दे दी जाएगी। तो आपकी जो अवधि 24 मार्च 2021 को पूरी होने वाली थी वो अब क्या हो जाएगी, 24 मार्च 2022 में पूरी होगी। तो ये पूरी जो है इसका पूरा सार है। तो इसको हम लोग हिंदी में भी देख लेते हैं, नोटिफिकेशन में क्या कहा गया था। देखिए, बीसीआई ने यानी बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने पहले ही एक नोटिफिकेशन जारी कर कहा था कि लॉकडाउन की अवधि को परीक्षा के लिए निर्धारित दो साल की अवधि में शामिल नहीं किया जाएगा। यानी लॉकडाउन की जो पूरी अवधि है उस अवधि को जो है दो साल की जो अवधि निर्धारित की जाती है पास करने की, उसमें शामिल नहीं किया जाएगा।
परिषद ने नोटिस में यह भी कहा, परिषद की, परिषद ने नोटिस में यह भी कहा था कि 24 मार्च 2020 से लेकर 31 मार्च 2021 तक की अवधि को ग्रेस पीरियड माना जाएगा और उस अवधि को हटाकर परीक्षा के लिए निर्धारित दो साल के भीतर परीक्षा पास करनी होगी। यानी 24 मार्च 2020 से 31 मार्च 2021 के बीच की जो अवधि होगी उसको हटा करके दो साल की अवधि जो है आपकी काउंट होगी और उस अवधि के बीच जो है आपको परीक्षा पास करना होगा। तो बहुत सारे जो अधिवक्ता साथी होंगे जो नए, जिन्होंने नया रजिस्ट्रेशन कराया होगा, शायद उनको ये बात न मालूम हो, नहीं पत, नहीं पता हो। और बहुत सारे ऐसे भी लोग हों जो नया रजिस्ट्रेशन कराए हो, जिनका मार्च 2020 में या मार्च 2021 में जिनका सर्टिफिकेट एक्सपायर हो रहा हो, जो जो दो साल की अवधि की जो सर्टिफिकेट मिलती है उसका ड्यूरेशन ख़त्म हो रहा हो और उनको इस बात को, इस बात का पता ना हो, तो वो भी पता कर लें, वो भी इस वीडियो को देखें और समझें कि इस अवधि को ग्रेस पीरियड माना गया है 24 मार्च 2020 से 31 मार्च 2020 की अवधि को। यानी कि अब पूरा का पूरा उनको एक साल का एक्स्ट्रा समय मिल गया है और 2022 यानी मार्च 2022 तक जो है वो ये एग्ज़ाम पास कर सकते हैं, इसमें बैठ सकते हैं, या यूँ कहें कि मार्च 2022 तक जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं। उसके बाद अगर वो परीक्षा पास करते हैं तो कंटिन्यू प्रैक्टिस में रहेंगे, अगर नहीं पास कर पाते हैं तो उन्हें प्रैक्टिस से रोक दिया जाएगा, उन्हें वकालतनामा अपना, अपने जो अपना जो वकालतनामा होता है वो नहीं लगा पाएंगे वो। तो ये सारी प्रोसेस होते हैं। तो बताने का मतलब यही था कि 24 मार्च से 2020 से 31 मार्च 2020 की बीच की जो अवधि है उसको जीरो घोषित कर दिया गया है, उस अवधि को काउंट नहीं किया जाएगा आपके दो सालों का जो समय दिया जाता है उसमें। तो ये सारी बातें बताने के लिए मैं ये वीडियो बनाया हूँ। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके बाद से हम लोग बात करेंगे सीओपी की, कि सीओपी जब मिल जाएगा तो उसके बाद से आपको कौन सा फॉर्म भरना पड़ेगा, उसके बाद से आपको अस्थायी तौर पे कैसा प्रमाण पत्र मिलेगा, उसकी वैलिडिटी कैसे कितनी दिन की होगी और ये फॉर्म की फ़ीस कितनी होगी, फॉर्म कैसे आप डाउनलोड करेंगे, आपको ऑनलाइन मिलेगा या ऑफलाइन मिलेगा, ये सारी बातें हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.